Hello students, welcome to EduVector and this is Manisha Sharma. तो हम पढ़ रहे थे chapter number second class tenth का acid bases and salts, जिसमें हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा ph scale और हमने उसमें ph scale में पढ़ा था कि ph scale पर जो मेजरमेंट होती है तो ज़ीरो टू फोर्टीन होती है। ज़ीरो से सेवन के बीच में जो होते हैं उन्हें हम एसिड्स कहते हैं और सेवन से फोर्टीन के बीच वालों को हम बेसिस कहते हैं और जो सेवन नंबर होता है उसे हम बोलते हैं न्यूट्रल। क्लियर है? तो हमने लास्ट लेक्चर में ये पढ़ा था। तो आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि pH का हमारी एवरीडे लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस है। अब आपने कई बार सुना होगा कि हमारे ब्लड का pH कितना होता है, ब्लड का pH वैल्यू बताओ। और आपने सुना होगा कि सॉइल की pH वैल्यू क्या होती है। जो हमारे स्टमक में डाइजेशन होता है वो डाइजेशन किसकी हेल्प से होता है? HCl की हेल्प से। अब वो जो HCl है इसका pH कितना होता है, ठीक है। हमारे जो टूथ, जो हमारे tooth decay होता है, tooth decay में जो हमारे टीथ डैमेज होते हैं उनका pH कितना होता है, ठीक है। और जो भी जितनी भी चीज़ें हैं कि कौन सी जब हमारा प्लांट ग्रोथ कर रहा है तब उसमें उसकी pH, उसमें उस सॉइल की क्या pH है, ठीक है। और pH की हमने आपको फुल फॉर्म बताई थी, पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। जितने ज़्यादा कंसंट्रेशन हाइड्रोजन आयंस की होती है उतनी ही उसके हिसाब से उसकी pH को मेजर करते हैं। क्लियर? तो आज हम इस pH, जो भी हमने कल pH देखा था, आज हम इसकी pH की जितनी भी इंपॉर्टेंस हमारी डे टू डे लाइफ में होती है हम आज उसे पढ़ेंगे। क्लियर? तो लेट्स स्टार्ट। बिल्कुल एनसीईआरटी है, बिल्कुल एनसीईआरटी वर्ड टू वर्ड, ठीक है। तो आपको बिल्कुल और कहीं जाने की या समझने की जरूरत ही नहीं है, बिल्कुल डायरेक्ट एनसीईआरटी के पॉइंट्स लिखे हैं और आपको वो एनसीईआरटी को ही लिखना है। क्लियर? तो are are plants and animals pH sensitive? सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो ये बोलता है कि क्या प्लांट्स और एनिमल्स pH सेंसिटिव होते हैं, कि क्या pH से उन पर कोई इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। नॉर्मल हमें पता है कि प्लांट्स और एनिमल्स जो हैं वो सेंसिटिव होते हैं आ, हमारे मतलब उनके एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग। लाइक pH चेंज होगी तो ऑब्वियसली उनके एनवायरनमेंट पे इफेक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो भी जो भी चीज़ें होती हैं इसमें, जैसे हमारी बॉडी है, हमारी बॉडी इसमें लिखा है our body works within the pH range 7.0 to 7.8। हमारी बॉडी जो वर्क करती है उसकी pH इतनी रहती है, कितनी? 7.0 से 7.8 तक, ठीक है। Living organisms can survive only a narrow range of pH change. अब वो ये रेंज उसने बता दी जो 7.7 टू 7.8, तो इसमें मतलब कहने का ये है कि जो भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो pH, जो भी हम pH चेंज करते हैं उसकी कम से कम रेंज में ही सिर्फ सर्वाइव कर सकते हैं, ठीक है। अब एक बात देखो कि जब रेन वाटर की pH हमारी 5.6 से जब कम हो जाती है, जब रेंज pH, जब रेंज pH रेंज रेन वाटर की 5.6 से कम हो जाएगी तो आप खुद बताओ कि स्केल पे बोला जाता है कि 0 टू 7 हमारा acid है। क्लियर? तो जब उसकी रेंज 5.6 हो जाएगी तो आपको लगेगा कि acid है। अब इससे भी अगर कम हो जाएगी तो आपको क्या लगेगा, acid रेन हो जाएगी वो। क्लियर? वो कैसी रेन हो जाएगी, acid रेन हो जाएगी। तो जब acid रेन हमें इफेक्ट करेगी या फिर हम कह सकते हैं रिवर पे, रिवर में पड़ेगी, हमारी स्किन को डैमेज करेगी, तो वो pH रिवर वाटर की भी pH को कम कर देगी। और जब रिवर वाटर की pH को ऑब्वियसली बात है कि कोई चीज, मैंने आपको कल बहुत क्लियरली बताया था कि मानो acid रेन में हमें HCl पड़ी, ठीक है, तो HCl जब वो रिवर में डिसॉल्व होगी तो मानो ये H2O है, तो इस H2O के साथ फिर से रिएक्शन करके वो H प्लस आयन की कंसंट्रेशन बढ़ा देगी। तो उस पानी, जिस पानी में आकर डली है, उस पानी में भी क्या हो जाएगा, वो भी एसिडिक नेचर का हो जाएगा, जिस वजह से जो एक्वेटिक लाइफ है, जो एक्वेटिक लाइफ है जिसमें बहुत सारे एनिमल्स रहते हैं, प्लांट्स रहते हैं ऐसे रिवर्स में, तो उनके लिए जीना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं कि जो pH से एनिमल्स और प्लांट्स की लाइफ भी डेंजर में आ जाती है। क्लियर? आगे समझ में? देखो कैसे। अब आपको ये बात पता है कि pH scale पर ये हमारे पास सेवन है, ये ज़ीरो है और ये फोर्टीन है। इधर है एसिड्स, इधर है बेसिस। क्लियर? तो हमें नॉर्मल इतनी बात पता है कि अगर वो यहाँ से नीचे जाएगा, अगर यहाँ से नीचे ही जाएगी acid और acid, तो अगर pH कम होती जाएगी, अगर रेन वाटर की pH, मानो रेन वाटर की pH सेवन हो तो हम रह सकते हैं, हम सेवन से सिर्फ सेवन पॉइंट एट के बीच में ही सर्वाइव कर सकते हैं, इससे थोड़ा नीचे जाएगी, चलो ठीक है हम सर्वाइव किया, बट जैसे ही वो फाइव तक पहुँच गई तो फाइव पे ही अगर एक बात बताओ, फाइव पे ही acid रेन हो रही है तो acid रेन होगी, मानो एच एन ओ थ्री हो गया इसमें, ठीक है, acid रेन में। अब उसने क्या किया, वाटर के साथ मिक्स हुआ, तो क्या हुआ, अब मैंने कहा था जितना ज़्यादा वो कंसंट्रेशन जिसमें डिजोल्व होने के बाद या है acid हो या बेस हो, वाटर में उसकी कंसंट्रेशन उतनी बढ़ जाती है, तो यहाँ पर H प्लस आयंस ज़्यादा से ज़्यादा रिलीज होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा रिलीज होंगे तो वो जो रिवर वाटर है वो भी कैसा हो जाएगा, एसिडिक हो जाएगा, वो एसिडिक हो जाएगा। तो जितने भी इस पॉन्ड में जितने भी प्लांट्स और एनिमल्स हैं एक्वेटिक, उन्हें भी क्या होगी, वो भी इफेक्ट हो जाएँगे, जिस वजह से उनकी लाइफ भी हेल हो जाएगी एक तरीके से। क्लियर है? ठीक है, तो pH, pH का चेंज होना एनिमल्स को भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है। जैसे कि फिश अगर उसमें हो पानी में तो उसे भी वही acid वाली फीलिंग तो उसे भी आएगी, because it, because it is also a living organism. Clear? तो मतलब कहने का ये है कि वो ऐसी जगह पे फिर वो रह नहीं पाएँगी, अगर pH चेंज में रेंज ज़्यादा हो जाए थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा फिर रहना। क्लियर? आगे समझ में? I hope you understand all these facts. अब इसी से ही रिलेटेड है कि what is the pH of the soil in your backyard.
अब सॉइल भी इफेक्ट करती है। देखो बहुत सारे जो प्लांट्स हैं वो क्या करते हैं, जिसकी पीएच, अब नॉर्मल चीज़ जिसमें हम रह सकते हैं वो न्यूट्रल है, ना तो वो एसिडिक है और ना वो बेसिक है, इसके आसपास तक तो हम रह सकते हैं, जैसे सिक्स टू एट भी हम कह दें, ना तो वो हमें चीज़ एसिडिक लगे ना वो हमें बेसिक लगे। क्लियर? तो इसमें अब pH, pH जो हमारी सॉइल बैकयार्ड में जो होती है उसकी pH के बारे में बात करी जा रही है। नॉर्मल बात यह है कि प्लांट आराम से ग्रोथ कर लेते हैं अगर उनकी pH कितनी होगी, सेवन होगी। लेकिन अगर हमारी सॉइल एसिडिक हो जाए, अगर हमारी सॉइल बहुत ज़्यादा एसिडिक हो जाए या बहुत ज़्यादा बेसिक हो जाए तो प्लांट्स पर इफेक्ट ज़रूर पड़ेगा। ज़्यादा एसिडिक होगी तब प्लांट की ग्रोथ नहीं हो पाएगी, ज़्यादा बेसिक होगी तब प्लांट की ग्रोथ नहीं हो पाएगी। क्लियर? तो सॉइल को एसिडिक और बेसिक अगर वो है तो अगर वो नेचुरली है, अगर वो एसिडिक और बेसिक नेचुरली है तो तो चलेगा, ठीक है, वो नेचुरली हो सकती है। तो हम क्या करेंगे, उसे केमिकल फर्टिलाइजर्स के यूज से हम उसे फिर से न्यूट्रल करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, वो तो अपना चल जाएगा। एसिडिक सॉइल कम से कम फोर तक होती है और बेसिक सॉइल कम से कम आई थिंक एट तक हो सकती है। इससे अगर नीचे नेचुरल सॉइल नहीं जाएगी, क्लियर, तो हम केमिकल्स वगैरह ऐड करते रहते हैं उसे न्यूट्रल करने के लिए, जिससे कि हमारे जो प्लांट्स हैं, जो फार्मर्स की जो क्रॉप्स हैं वो क्या हो सकें, वो अच्छे से ग्रो कर सकें, ठीक है। अब इसमें देख लेते हैं प्लांट्स रिक्वायर, इसमें भी specific pH range for their healthy growth. To find out the pH required for the healthy growth of a plant you can collect the soil from various places. अब हमें ये पता करने के लिए कि pH कितनी चाहिए कितनी नहीं, तो हमने जगह जगह से क्या किया, सॉइल को इकट्ठा किया अलग अलग जगहों से। अब इसका हमने pH मेजर किया, इसका pH किया, इसका pH मेजर किया, इसका pH मेजर किया, ठीक है। तो मानो इसका pH हमने फाइव ले लिया, ठीक है, इसका pH आ गया सिक्स, इसका सेवन, इसका एट, तो इस तरीके से हमारा इसका pH आ गया। तो अगर वो सबसे ज़्यादा एसिडिक वो फाइव, फाइव पे होगी, अगर वो सबसे ज़्यादा एसिडिक होगी टू एसिडिक, तो हम उसे कैल्शियम ऑक्साइड उसमें हम डालते हैं एज अ केमिकल फर्टिलाइजर, जिससे कि वो क्या हो जाए, न्यूट्रल होने की कोशिश करे, ठीक है। आगे समझ में आया समझ? अब हम थोड़ा सा इसमें एक एक्टिविटी है, हम उस एक्टिविटी को कर लेते हैं, उससे आपको थोड़ा और अच्छा से अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखो क्या है कि हमने नॉर्मली क्या किया कि हमने टू ग्राम ऑफ सॉइल ली, क्योंकि ये आपको एक्टिविटी एनसीईआरटी में गिवन है इसलिए मैं आपको इसमें बता भी रही हूँ। हमने एक टेस्ट ट्यूब में, हम इसे टेस्ट कैसे करेंगे, हमने इस टेस्ट ट्यूब में सॉइल ली टू ग्राम, ये हमने यहाँ पर टू ग्राम सॉइल ले ली। अब हमने इसे फाइव एम एल वाटर डाल दिया।
ठीक है। Shake the contents of the test tube, हमने शेक किया। Filter the content and collect the filtrate in a test tube. हमने फिर से उसे फिल्टर किया और हमने उसमें जो भी मतलब, अ, कंटेंट था उन्हें अलग किया, फिल्ट्रेट को जो भी प्रोडक्ट बचा था रेसिडुअल उन्हें हमने अलग कलेक्ट किया। अब हमें pH निकालनी है, तो क्या मैंने आपको कल बहुत अच्छे से बताया था कि यूनिवर्सल इंडिकेटर एक ऐसी चीज़ है जो आपको अच्छे से बता सकता है कि क्या है इसमें, कि जिससे कि हम कितना एसिडिक और कितना बेसिक, ठीक है, क्वांटिटी मेजर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, तो हम उसमें वो, अ, यूनिवर्सल इंडिकेटर से चेक करके देखेंगे। What can you conclude about the ideal soil pH for the growth of plants in your region. तब हम ऐसा देखेंगे, हम उसे कलेक्ट करेंगे फिल्टर पेपर से, उस पर pH यूज करेंगे, तो हमें pH का जो भी हमने सैंपल लिया है हमारे रीजन में, हमारे आसपास, हमें पता चल जाएगा। क्लियर? तो हम इसमें कह सकते हैं कि अगर मानो हमारी जो, अ, सॉइल, हमने जो उसमें टेस्ट ट्यूब में सॉइल डाली थी, उसका pH हमने जब यूनिवर्सल इंडिकेटर से मेजर किया तो मानो उसका pH हमारे पास 4 आ गया, 4 आ गया। अब 4 पे तो बहुत ज़्यादा एसिडिक है, हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है, हमारे प्लांट्स को डिस्ट्रॉय कर सकती है, डैमेज कर सकती है, व्हाटएवर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे इसमें, तो मैंने अभी आपको बताया कि अगर बहुत ज़्यादा एसिडिक हो जाए, कम है जैसे कि उसकी, तो हम क्या करेंगे इसमें सी ए ओ डाल देंगे, जहाँ पे भी मतलब जैसे यहाँ पे इस, इस पोर्शन से हम इसे सॉइल को लेके आए हैं, तो हम इसमें सी ए ओ को एकदम से इसमें हम डाल देंगे, ठीक है। इसको हम यहाँ पर डालेंगे तो क्या होगा, सी ए ओ क्या होता है हमारे पास, कैल्शियम ऑक्साइड, यहाँ हम कह सकते हैं क्विक लाइम, ठीक है। यहाँ हम इसमें डाल सकते हैं calcium hydroxide, C A O H का होल ट्वाइस, या हम इसमें, अ, कैल्शियम कार्बोनेट, ऐसी चीज, मतलब कैल्शियम से रिलेटेड चीज इसमें डालेंगे तो जितने भी इसमें, अ, ये क्या है, ये सब बेसिस है। तो जब एसिडिक थी ज़्यादा तो हमने सी ए ओ, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, सी ए सी ओ थ्री, तो हमने क्या करा, हमने बेस डाला उसमें, हमने क्या किया उसमें बेस डाला, जिससे कि जितनी भी acid, जितना भी इसके अंदर एक्सेस acid है, ये बेस उसके साथ रिएक्ट करेगा और इसे क्या बना देगा, न्यूट्रल बना देगा, ठीक है। इसी तरीके से अगर सॉइल बहुत ज़्यादा बेसिक है, लाइक उसमें हमारे पास 10 आ गया है, 10 बेसिक आ गया, उसकी pH 10 आ गई है, तो हम क्या करेंगे, अ, तो हम जिसका हाई pH है तो हम इसमें कुछ एसिडिक प्रॉपर्टीज एसिडिक मिलाएंगे, जिससे कि उसकी जो मैन्योर वगैरह जो हम डालते हैं एसिडिक मटेरियल से रिलेटेड डालेंगे, जिससे कि उसकी ये बेसिक प्रॉपर्टी कम हो जाए और न्यूट्रल प्रॉपर्टी पे आ जाए वो। क्लियर है आगे समझ में कि प्लांट, अ, प्लांट और एनिमल्स को क्या इफेक्ट पड़ता है और, अ, सॉइल पे क्या इफेक्ट पड़ता है, सॉइल से भी क्या हम इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है, आगे समझ में। चलो अब उसके बाद नेक्स्ट, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट भी है, क्वेश्चन आता ही आता है इस pH से, pH in everyday life से डेफिनेटली आपसे क्वेश्चन जरूर पूछेगा, pH in our digestive system. अब एक बात देखो, It is very interesting to note that our stomach produces hydrochloric acid. जैसे कि आप इसमें बायोलॉजी में भी पढ़ेंगे कि हमारा जो स्टमक है वो एक acid रिलीज करता है, उस acid की वजह से ही हमारे जो स्टमक में डाइजेशन होता है, ठीक है। तो उस acid को हम HCl बोलते हैं, हाइड्रोक्लोरिक acid, ठीक है। ये क्या करता है, ये फूड को, जो कहते हैं ना उसे, फूड को धीरे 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 कंबस्ट करने का काम करता है, ठीक है, ठीक है। तो हमारे लिए क्या होता है, ये वाला जो HCl होता है ये हमारे लिए बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं होता है, ठीक है। और इसकी जो हाइड्रोक्लोरिक acid होता है, अब हमें पता है कि देखो हाइड्रोक्लोरिक acid का जो pH होती है one by one point four होती है। अब देखो ये कितना ज़्यादा, अब अगर हम pH scale से देखें तो it is a strong acid, और देखो एक स्ट्रॉन्ग acid आपके स्टमक में है। What a strange thing कि हमारा स्टमक HCl बनाता है और देखो फिर भी हम डैमेज नहीं होता है, क्योंकि जो हमारा, जो भी मतलब ये इसे इसलिए करता है क्योंकि हमारे स्टमक में जो भी हम फूड खाते हैं, जो भी हम फूड लेते हैं, ये उसे डाइजेस्ट करने का काम करता है और ये हमें बिल्कुल भी हार्म नहीं करता। क्लियर? अब during indigestion the stomach produces too much acid. अब अगर हमें इनडाइजेशन हो जाए, इनडाइजेशन इन द सेंस कि कोई खाना हमें डाइजेस्ट नहीं हुआ है, ठीक है, क्या हुआ कि खाना हमें डाइजेस्ट नहीं हो रहा है, acid बहुत ज़्यादा बन गया है, या फिर हम ये कहते हैं कि हमने खाना नहीं खाया, एक दिन ना खाएं हम, ठीक है, हम एक दिन ना खाएं। अब स्टमक का काम क्या है, HCl को प्रोड्यूस करना। स्टमक का क्या काम है, HCl प्रोड्यूस करना। हम नहीं भी खाएंगे HCl तो जरूर रिलीज होगा जरूर। अब नहीं खाया तो वो हमारे स्टमक में हो गया, स्टमक में होने के बाद बहुत ज़्यादा acid हो गया है, तो पेन और इरिटेशन हमें बहुत ज़्यादा होने लगती है। तो तब हमें नॉर्मली क्या बोलते हैं कि आप एक काम करो कि आप कोई भी एंटासिड की टैबलेट ले लो, या फिर हमसे बोला जाता है you can take soda, baking soda which is easily available in our home, ठीक है। तो ऐसी ऐसी चीज़ें बोली जाती हैं हमसे जब इनडाइजेशन हो जाता है, जब हमें या तो कुछ चीज़ डाइजेस्ट नहीं होती तब, या फिर हम भूखे रहते हैं, तो स्टमक का तो काम है कि वो, वो तो अपना काम करेगा। अब आप खाना नहीं खा रहे हैं तो उसमें आपकी गलती है, इट इज़ योर फॉल्ट. लेकिन स्टमक का काम है कि HCl प्रोड्यूस करेगा और HCl का काम है कि फूड को डाइजेस्ट करना। अगर उसे फूड ही नहीं मिलेगा तो ऑब्वियसली वो आपके स्टमक को digest, digest, it is very wrong word, तो वो आपके स्टमक को ही डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट करेगा, हार्म करना स्टार्ट करेगा, ठीक है। तो इस दर्द से, इस पेन से, इस इरिटेशन से रिड ऑफ होने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, बेस यूज करना पड़ता है, जिसे हम एंटासिड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एंटासिड। इसमें हमारे पास कभी-कभी आपको, आपने देखा है कभी-कभी हम इनो यूज करते हैं, कभी-कभी हम यूज करते हैं एंटासिड की टैबलेट्स यूज़ करते हैं, कभी कभी हम बेकिंग सोडा यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये भी हमारे pH की ही बात होती है, ये भी हमारे digestive system में pH का ही रोल होता है। अब एंट acid का मतलब होता है कि जो acid के अपोजिट हो, एंटी acid जिसे हम बोलते हैं, उसमें भी बेसिस रहते हैं, ठीक है, बेसिस रहते हैं, जो भी एक्सेस acid हुआ है उसको वो खत्म करके फिर से न्यूट्रल कर देता है, ठीक है। आगे समझ में? तो जिससे भी जो भी पर्सन या जिसको भी प्रॉब्लम होती है उसे रिलीफ मिल जाता है। इसमें और भी बहुत सारे एग्जाम्पल पूछ एग्जाम में पूछे जाते हैं कि magnesium hydroxide, milk of magnesia जिसे हम बोलते हैं, वो भी एक माइल्ड बेस है और जो कि यूज करा ही जाता है इसको भी। तो ऐसे क्वेश्चन कभी-कभी वन वर्ड, जैसे कि अब आपके एमसीक्यूज में आएँगे तो पूछा जाता है कि कौन-कौन सी चीज़ें की which of the following are use at use as anti acids, तो वो आपको एग्जाम्पल में मिल्क ऑफ मैग्नीशिया देगा, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और आपको ये लर्न ही करना है कि milk of magnesia also helps और baking soda also helps in antacids या in the to maintain the pH of digestive system. Clear? Next, pH change as the cause of tooth decay. अब इसमें भी पढ़ लेते हैं क्या आ रहा है। देखो, tooth decay starts, tooth decay कब स्टार्ट होता है? जब pH माउथ की 5.5 से कम हो जाती है, और 5.5 से कम होने का मतलब है acid, ठीक है। तो tooth enamel made up of calcium phosphate. सबको पता है कि जो हमारा सबसे हार्ड पार्ट होता है हमारी बॉडी का वो इनेमल होता है, ठीक है। और ये जो इनेमल है ये कैल्शियम फॉस्फेट से मिलकर बना होता है। किससे मिलकर बना होता है? कैल्शियम फॉस्फेट से। अब ये हार्डेस्ट सब्सटेंस है तो हमें पता ही है हमारी बॉडी में, वो वाटर में भी डिजोल्व नहीं हो सकता इनेमल, ऑब्वियसली वाटर में डिजोल्व नहीं हो सकता, but is corroded when the pH in the mouth is below 5.5। आप बोलते हैं कि हमारे टूथ में कुछ प्रॉब्लम हो गई है, या फिर हम कह सकते हैं tooth decay हो गया है या डैमेज हो गया है, वो कब होता है? अब इनेमल तो वाटर से रिएक्शन नहीं करेगा, इनेमल एक हार्डेस्ट पार्ट है, तो वो धीरे धीरे क्या करता है, वो अपनी उसकी pH 5.5 से जब कम होनी चली जाती है, उसकी pH जब 5.5 से कम होगी तो क्या होगा, वो उसे धीरे धीरे डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर देगा, उसे कोरोड मतलब अपनी जगह से हटाना शुरू कर देगा। तो जो भी बैक्टीरियाज, वो ऐसे इसलिए होते हैं क्योंकि जो बैक्टीरियाज यहाँ पर टूथ के आसपास, जैसे मानो ये टूथ है आपका, तो जो भी बैक्टीरियाज आपके टूथ के आसपास बैठे होते हैं, यहाँ पर जो प्रेजेंट होते हैं, वो क्या करेंगे, वो एसिड्स प्रोड्यूस करेंगे। क्या प्रोड्यूस करेंगे? acid प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। Degradation of sugar and food particles remaining. अब जो भी इसमें यहाँ पे रह जाएगा, मानो यहाँ पे आपने कुछ भी खाया, टॉफी खाई, वो यहाँ पे आके रह गई, यहाँ पे बैक्टीरिया है, अब वो क्या करेंगे, वो उसे डिग्रेड करने की कोशिश करेंगे।
तो अब इसे हम क्या करते हैं, इसीलिए बोला जाता है कि खाना खाने के बाद हमेशा हमें क्या करना चाहिए, अपना माउथ क्लीन करना चाहिए, टूथपेस्ट यूज करो, क्योंकि टूथपेस्ट कैसा होता है, बेसिक होता है। तो अगर हम टूथपेस्ट का यूज करेंगे और वो हमें क्या मिल रहा है वहाँ पे, acid है, बेसिक हमें टूथपेस्ट से मिल रहा है, तो क्या होगा उससे, जो हम अपने टीथ साफ करने के लिए, तो उसमें क्या होगा, वो जो भी acid ये बैक्टीरियाज प्रोड्यूस करेंगे उसे न्यूट्रलाइज कर देगा और हमारे टीथ, tooth decay से बचाएगा। क्लियर है? आगे आपको समझ, एक बार और देख लेते हैं। देखो ये हमारे पास, ये हमारा टूथ है, ठीक है। अब हमने कुछ खाया, खाने के बाद मानो यहाँ पे कुछ वो जम गया है, जी ठीक है, यहाँ पे बैक्टीरियाज प्रेजेंट है, या फिर मानो हमने चॉकलेट खाई और वो चॉकलेट यहाँ पर रह गई, प्रेजेंट है, तो क्या करेंगे, यहाँ पे बैक्टीरिया आ गया। अब बैक्टीरिया क्या करना स्टार्ट करेगा कि वो acid प्रोड्यूस करना स्टार्ट करेगा। आपने क्या किया, अच्छा चॉकलेट मुझे, अ, डैमेज कर सकती है, मैं जल्दी जाके कोलगेट कर लेता हूँ। अब जैसे आपने कोलगेट किया तो अब ये बैक्टीरिया उसके साथ, अ, जो आपने खाया था उसके साथ प्रोड्यूस साथ मिलकर बिल्कुल भी नहीं करेगा, कुछ नहीं करेगा, वो उसे बेस को हटा देगा, acid और बेस, वो acid था बेस के साथ मिलेगा तो उसे वो न्यूट्रल कर देगा। और ये जो न्यूट्रल वाली प्रॉपर्टी है यही तो हमें बताती है, न्यूट्रल वाली प्रॉपर्टी ही तो हमें बताएगी कि न्यूट्रलाइज हो गया, अब आपका tooth decay नहीं होगा। क्लियर? सबसे बड़ी बात यह है कि the best way to prevent, prevent tooth decay is to clean the mouth after eating food. Clear? या अगर आप, मतलब नॉर्मल, ज़रूरी नहीं कि आप बार बार कोलगेट ही करें, आप जो माउथ भी क्लीन कर सकते हैं। बहुत सारे टूथपेस्ट हैं, वो तो एक नॉर्मल हो गया। अब आप कहेंगे कि अगर किसी बच्चे को पूरा दिन खाने की आदत है तो वो कैसे करे, उसमें सिर्फ एक ही बात है, आप जाकर क्या करें, अपना माउथ क्लीन कर लें, that's it. ये भी बहुत इफेक्टेड होता है। क्लियर? ठीक है, जो भी है मोस्टली शुगरी फूड से ज़्यादा होता है ये। अब self defence, <coughs> sorry, self defence, uh, by plants and animals through chemical warfare. अब देखो इसमें क्या होता है। अब देखो बहुत सारे प्लांट्स और एनिमल्स क्या होते हैं कि वो अपने आप को बचाने की कोशिश करते हैं, self defence करते हैं, अपने एनिमीज से बचाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। जैसे कि या तो अगर वो अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे हैं तो या तो वो कहीं हमें इंजेक्ट कर देंगे जिसमें हमें बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है, या फिर, अ, acid बेसिस उनकी जो स्किन में होता है वो क्या करते हैं, मानो अब हनी भी है, ठीक है, अब मानो हनी भी है तो हनी बी के पास बहुत सारा acid इकट्ठा हो गया है, हो गया है, हो गया है। अब हनी बी क्या करेगी, वो हमारे जाके स्टिंग कर लेगी यहाँ पर। स्टिंग करने के बाद हम क्या करेंगे, अब उसने तो जो acid उसके पास फालतू था उसने वो हमारे पास छोड़ दिया, अब वो तो आराम से अपनी ज़िंदगी जिएगी, उसने self defence किया। अब हम उसे बेस वो तो नहीं कह सकते, उसे दोषी तो नहीं मान सकते, तो कुछ प्लांट्स और एनिमल्स ऐसे होते हैं, वो खुद को बचाने के लिए अपने एनिमीज से, क्योंकि अगर उनके पास acid ज़्यादा आ जाएगा तो वो दूसरे उस पर हो सकता है अटैक करें, या बेस ज़्यादा हो जाए तब अटैक करें। तो क्या करते हैं कि वो इंजेक्ट करते हैं पेनफुल और बहुत ज़्यादा इरिटेशन acid और बेसिस अपने अंदर से इंजेक्ट करने की कोशिश करते हैं, जो कि हमारे स्किन पे वो मोस्टली करते हैं। जैसे कि मानो देखो अभी हनी बी का एग्जाम्पल है, हनी बी का ही लेते हैं कि जब हनी बी क्या करेगी, जब हनी बी स्टिंग करेगी, ये मानो हनी बी है, only let it is a honey bee, है नहीं वैसे ये, मुझे नहीं आती बनानी, जो भी है <laughs> थोड़ी थोड़ी सी लग रही है, ठीक है। तो ये क्या है, ये हनी बी है, ये किसी पर्सन को स्टिंग करती है, ठीक है। मानो यहाँ पे इसने इस पर्सन को यहाँ पे स्टिंग किया, तो उसने एक acid, इसने यहाँ पर एक acid यहाँ पर इंजेक्ट कर दिया, छोड़ दिया एक acid, जिसकी वजह से अब हनी भी तो अपना काम करके चली गई, लेकिन ये जो पर्सन है इसे पेन और इरिटेशन हो रही है बहुत ज्यादा, ठीक है। अब वो क्या करेगा, तुरंत कहते नहीं कि हाँ, अच्छा मधुमक्खी ने काट लिया तो एक काम करते हैं बेकिंग सोडा रब कर दो उस पर, इस पर बेकिंग सोडा रब करो, ठीक है, वो इस टाइप से बोलेंगे। तो क्या होता है कि वो acid यहाँ पर छोड़कर चले गए, सोडा हमने रब किया तो टोटल न्यूट्रल हो गया, तो अब आपको उससे भी प्रॉब्लम आपको भी नहीं होगी। क्लियर है? तो ऐसे ही है, नॉर्मल है और इससे रिलीफ भी मिलता है। तो ये हम कह सकते हैं क्योंकि जो हमने जो ये बेस यूज़ किया था, जो हमने बेस यूज़ किया था बेकिंग सोडा, ये एक सबसे बेस्ट चीज़ है जो कि ईजिली घर में अवेलेबल होती है। आपको डाइजेशन में प्रॉब्लम हुई है, बेकिंग सोडा यूज़ कर लो, किसी चीज़ में प्रॉब्लम हुई बेकिंग सोडा, ये तो बिल्कुल कहते हैं उसे रामबाण इलाज, that's it, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं। तो ऐसी अगर वास्प कोई भी चीज़ है तो भी वो लिक्विड में, अब एक दूसरा एग्जाम्पल है वास्प का, तो जो वास्प होता है ये क्या करता है, ये बेस इंजेक्ट करता है। तो बेस इंजेक्ट करेगा तो हम तभी क्या करते हैं, हम बोलते हैं कि थोड़ा सा विनेगर वगैरह डालो, आप विनेगर डालो तो शायद विनेगर से वो क्लियर कर सके, या विनेगर से जो भी स्टंग एरिया है उसको आ, आप वहाँ पर रब कीजिए जिससे कि आपको रिलीफ मिल सके स्किन को, ठीक है, क्योंकि वो उसे दोनों को न्यूट्रल कर देता है। आप एक चीज़ नोटिस कर रहे हैं, ये सब हमारे घरों में होता है और सबके साथ होता है। किसी को मधुमक्खी काट लेती है, किसी का पेट खराब हो जाता है, किसी को डाइजेशन प्रॉब्लम हो जाती है, ये सब। लेकिन आपने कभी देखा है कि वो क्यों हो रहा है ऐसा? और देखो इसका इसका इलाज भी हमारे जो घर में जो भी पेरेंट्स हैं हमारे, जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं, वो सब करते हैं, सब जानते हैं, but you have to study about that कि ये ऐसा क्यों हो रहा है, वाई। और इस वाई का आंसर ही क्या है, इस वाई का आंसर ही SCIENCE है, ठीक है। कि आप देखो कि आपको आ, कुछ भी प्रॉब्लम हुई, आपको इरिटेशन हो रही है कि किसी ने किसी चीज़ ने आपको काट लिया, तो आपको इरिटेशन होने के बाद तभी घर वाले बोलेंगे बेकिंग सोडा रब करो, इस पर विनेगर रब करो। आपको प्रॉब्लम हो रही है, डाइजेशन में प्रॉब्लम हो रही है, तभी आपको क्या बोला गया, अच्छा आप एक काम करते हैं इनो पी लो या बेकिंग सोडा ले लो। That is, ये नॉर्मल चीज़ है जो हमारे घरों में होती है। और देखो हमें इससे अनजान है कि हम कितना एक तरीके से हमें इसका इलाज भी पता है, हमें इसकी क्योर से वो भी पता है, प्रिवेंशन भी, बट क्या करें, हम इसमें दिमाग ही नहीं लगाते कि ऐसा हो क्यों रहा है, ये acid था कि बेस था। तो नॉर्मल सी चीज़ है। आपको कई बार एक क्वेश्चन भी एग्जाम में आता है, वैसे तो कंपटीशन लेवल में पूछा जाता है कि अगर आंट, अगर आंट स्टिंग करे, अगर आंट आपको स्टिंग करे तो वो इंजेक्ट क्या करती है? तो वो इंजेक्ट करती है मीथेनोइक acid, ठीक है। अगर आंट इंजेक्ट करती है आपको तो देखो एक छोटी सी चींटी भी आपको इंजेक्ट करती है और एक acid छोड़ के जाती है आपके पास, ठीक है, जिससे कि आपको बहुत टाइम तक जलन होती है। इनफैक्ट आपकी स्किन पे कुछ स्पॉट्स भी हो जाते हैं, ठीक है। तो उसे जब न्यूट्रलाइज करते हैं तो उस पर भी हम acid होगा तो न्यूट्रलाइज करने के लिए baking soda is the best thing, ठीक है, क्लियर है। हम देखो कुछ इसमें नेचुरल सोर्सेज होते हैं। विनेगर हम किसे कहते हैं? हम विनेगर हमारा एसिटिक acid होता है, ऑरेंज में सिट्रिक acid प्रेजेंट होता है, टैमरिंड में हम टार्टरिक acid प्रेजेंट करते हैं, प्रेजेंट होता है, टोमेटो में ऑक्सैलिक acid, सॉर मिल्क जो कर्ड होती है लैक्टिक acid, लेमन में सिट्रिक acid, आंट स्टिंग में मिथेनोइक acid, नीटल स्टिंग में मिथेनोइक acid. क्लियर? तो बस ये इसमें कुछ नेचुरल सोर्स बताए हुए हैं कि मोस्टली ये acid होते हैं, आप जिसको भी चाहें कभी कुछ प्रॉब्लम हो तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। क्लियर है? तो thank you so much, I hope आपको बहुत अच्छे समझ आया होगा। अब बस I think एक ही लेक्चर इसका बचा है इस चैप्टर का भी, और हमारे दो चैप्टर्स कंप्लीट हो जाएंगे केमिस्ट्री से भी, दो हम फिजिक्स के कंप्लीट कर चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। तो आप पढ़ते रहिए, बहुत अच्छे से पढ़िए, मन लगाकर पढ़िए, और एग्ज़ाम इतना टाइम नहीं बचा है, ऑब्वियसली टू मंथ्स बचे हैं, और अब तो शायद ये रिवीजन का टाइम है, और एक्स्ट्रा मत पढ़ो बिल्कुल भी, जितना सिलेबस में बताया हुआ है आपके इस पेंडेमिक की वजह से सिर्फ उतना ही पढ़ो। Don't study please, don't study much, इतना नहीं, सिर्फ जो पढ़ रहे हो आप। एक चीज़ देखो कि पहले आपको इतने सारे टॉपिक्स पढ़ने थे, उसके बाद आपको उसमें से मार्क्स मिलते थे, लेकिन अब देखो आपको कोर्स तो कम हो गया लेकिन मार्क्स अभी भी हैं, तो आपको जो पढ़ना होगा वो ज़्यादा डीप पढ़ना होगा, ठीक है। क्योंकि अब पहले दस चैप्टर में से अगर आपको टेन क्वेश्चंस मिल रहे हैं, एक वो हो गया, और एक आपको दो चैप्टर से ही टेन क्वेश्चंस मिल रहे हैं, देखो आपको दो चैप्टर को ज़्यादा अच्छे से पढ़ना पड़ेगा ना, तो that's why, ठीक है। So thank you so much, take care, God bless you, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिल सके। So bye.